नमस्कार दोस्तों, Vastu Gyan Club में आप सभी कदरदान दोस्तों का स्वागत है। मैं पी चंद्रवंशी आप सभी हमारे कदरदान दोस्तों को नमस्कार करता हूं, स्वीकार कीजिएगा। साथियों, आप हमारे इस चैनल को देख रहे हैं और आपकी जिज्ञासाएं हम तक आ रही हैं, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आज कुछ लोगों ने हमसे कुछ प्रश्न पूछे हैं जिसमें उन्होंने पितरों के बारे में जानना चाहा है। आज हम इस एपिसोड में आपको पितरों के बारे में बताना चाह रहे हैं। पितृ किन्हें कहते हैं? जब हमारे माता पिता इस दुनिया में नहीं रहते हैं तो उन्हें हम पितृ कहते हैं, पुरखे कहते हैं। और उनका पूजन हम सितंबर के माह में जो पितृ पक्ष का समय जब आता है तो हम अपने माता पिता को जल चढ़ाते हैं, उनको उनकी फोटो को हाल में रख करके उनको फूल माला चढ़ाते हैं, फूल चढ़ाते हैं और जो हमारे घर में भोजन बनता है उसका भोग लगाते हैं। खासकर उस चीज़ का भोग लगाते हैं जो वो पसंद किया करते थे, उस चीज़ का हम भोग लगाते हैं जो वो पसंद किया करते थे। यह प्रक्रिया करने से हमारे घर में सुख और शांति रहती है। और हमारे जो माता पिता हैं वो जो बैकुंठ धाम पर नहीं जा पाए हैं या बैकुंठ धाम पर जा चुके हैं, वो इस प्रक्रिया को देख करके प्रसन्न होते हैं और हमें सुख और समृद्धि प्रदान करते हैं। यहाँ एक बात मैं साथियों में बताना चाहता हूं कि हमारे अगर पिताजी जिंदा हैं और माताजी एक्सपायर हो गई हैं तो उन्हें श्राद्ध देने का काम पिताजी करेंगे, यानी उनको रोज दक्षिण की तरफ मुंह करके और जल चढ़ाएंगे माताजी को, उनकी फोटो को हॉल में रख करके, जहां सभी लोग उनको देख सकें, हॉल में रख करके फूल माला चढ़ाएंगे, फूल देंगे और भोग लगाएंगे। और जब उनकी तिथि आएगी तो उस तिथि में पूरे उनकी पूजन पाठ करके और कौवों को वो और गाय को वो भोजन खिलाया जाता है तिथि पर। वैसे मोस्ट प्रॉब्लली ये देखने में आया है कि लोग तिथि में ना करके पितृमोक्ष अमावस्या के दिन उसको शुभ मानते हुए उसी दिन ही कौवों को वो अपन भोजन छत के ऊपर खिलाते हैं। यहां पर बात यह है कि अभी माताजी एक्सपायर हुई हैं और पिताजी उनको वो श्राद्ध दे रहे हैं। अब अगर पिताजी एक्सपायर हो जाते हैं तो श्राद्ध देने का काम पुत्र के ऊपर आ जाता है। वो अपनी माताजी और पिताजी की फोटो को पितृमोक्ष के महीने में अपने हॉल में रख करके दोनों की फोटो को फूल मालाएं चढ़ाएंगे, फूल चढ़ाएंगे और उनको श्राद्ध देंगे, जल देंगे दक्षिण की तरफ मुँह करके। और जो भी घर में भोज बनता है, उनकी पसंद का जो भोग बनता है वो भोग देंगे। और यह प्रक्रिया 5 साल तक पुत्र को करनी है। 5 साल बीत जाने के बाद अंतिम पिंडदान करने के लिए, अंतिम पिंडदान करने के लिए हमको गया या ऐसे अन्य स्थानों पर जाना पड़ता है। हमारे भारत देश में कई ऐसे स्थान हैं जहां पर अंतिम पिंडदान होता है। वैसे तो जब मृत्यु होती है तो तीसरे दिन पिंडदान होता है और 13 के दिन भी पिंडदान होता है। कुछ लोग साल में भी जाकर के पिंडदान करते हैं, मगर गया में जाने के पश्चात अंतिम पिंडदान हो जाता है। और ऐसी मान्यता है कि अंतिम पिंडदान कर देने के बाद हमारे जो पूर्वज हैं, पुरखे हैं, वो यमलोक की तरफ या देवलोक की तरफ या बैकुंठ की तरफ प्रस्थान कर जाते हैं। इसलिए अंतिम पिंडदान कर देने के पश्चात उन्हें कभी याद नहीं करना चाहिए, उनकी फोटो को अलग कर देना चाहिए या उनको हमेशा के लिए नदी में विसर्जित कर देना चाहिए।
मुड़ के नहीं देखना, पिंडदान का मुड़ के नहीं देखना,
जब हम गया में पिंडदान करने जाते हैं तो ये भी मान्यता है कि जब हम पिंडदान करते हैं तो गया की तरफ पीछे मुड़ के नहीं देखते कि हमारे माता पिता कहाँ हैं, हमारे पितृ कहाँ हैं। और जब हम पिंडदान कर देते हैं गया में, अंतिम पिंडदान करके हम जब वापस आ जाते हैं तो ये हमारे जो माता पिता हैं वो पितृ ना होकर के हमारे पुरखे कहलाते हैं। आपने देखा होगा कि जब हमारे भारतीय संस्कृति में शादी होती है तो हम पुरखों को याद करते हैं, पितरों को बुलाते हैं कि भाई आप आइए, यहाँ रहिए और शादी विवाह में हमारी मदद करिए और यहाँ होने वाली बुरी घटनाओं से हमें बचाइए।
मंडप पर बुला के बैठाते हैं।
तो हमारी भारतीय संस्कृति में पितरों का बड़ा महत्व है। साथियों, कुछ लोगों ने ये पूछा है कि अगर हम अपने माता पिता जिनको कि हमने गया में अंतिम पिंडदान कर दिया है तो क्या उनकी फोटो को हम अपने घर में लगा सकते हैं? अत्यधिक श्रद्धा होने की वजह से, भावनाएं प्रधान होने की वजह से आप उन्हें अपने घर में लगा सकते हैं, मगर दक्षिण में अगर आपके पास रूम हो तो दक्षिणी दीवार पर उन्हें आप लगाइएगा, उनको टांगिएगा मत। लकड़ी का बेस बना करके उसके ऊपर उनको रख करके फिक्स कीजिएगा ताकि वो दीवार से चिपके रहे। उनको हैंग मत करिएगा, लटकाइएगा मत। और प्रतिदिन उनको नमस्कार कीजिएगा, उनको प्रणाम कीजिएगा। उनसे अगर आप कुछ कहना चाहते हैं, प्रार्थना करना चाहते हैं तो वो करिएगा, मगर अगरबत्ती, दीपक ये आप कुछ नहीं जलाएंगे, ये नहीं जलाना है, इसे वर्जित माना गया है। तो साथियों, जो हमारे पितृ होते हैं, जो हमारे पुरखे होते हैं, उनका ये क्रियाकर्म हमें करना होता है। और हमारे जो माता पिता होते हैं जो इस दुनिया से चले जाते हैं, वैकुंठ धाम को चले जाते हैं, देवलोक को चले जाते हैं, वे ही पितृ कहलाते हैं। अंत में मैं आपसे यही कहना चाहता हूं कि पितरों के महीने में, जो सितंबर के माह में लगभग आता है,
पितृ
पितृपक्ष का महीना कहलाता है वो, उस महीने में गया में अंतिम पिंडदान कर देने के बाद अपने पितरों को कभी याद नहीं करना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि वो अगर हमारे आसपास कहीं होते हैं तो हमारे प्रेम और हमारे यादों को उनको करने से वो हमारे घर तक आ जाते हैं और वो वैकुंठ लोक को प्राप्त नहीं होते हैं और उनकी आत्माएं भटकते रहती हैं। इसके लिए मैं आपको इस्कॉन टेम्पल के एक प्रभु जी से का एक लिंक मैं आपको दे रहा हूं, प्रशांत प्रभु जी का लिंक है, आप उनको सुनिए। आप उनको सुनने के बाद आपकी मैंने जो बातें कही हैं वो आपकी पूरी तरह से आपके दिमाग में, मस्तिष्क में स्पष्ट हो जाएंगे। साथियों, आज के एपिसोड में इतना ही। अगले एपिसोड में पितरों को लेकर के मैं यह बताऊंगा कि अगर उनकी प्रतिमा या उनकी फोटो आपने अपने किचन में, अपने हॉल में, अपने बेडरूम में या किसी अन्य स्थान पर लगा रखी हैं तो उसके क्या परिणाम आप लोगों को मिल रहे होंगे। आज के एपिसोड में इतना ही। मैं पी चंद्रवंशी आपको नमस्कार करता है। Vastu Gyan Club को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.